असलाम नेकुम दोस्तों, कॉपियर.PK के चैनल में खुशामदीद, मेरा नाम है जैनुलाबीदीन, आज हम आपको HP Plotter T830 के इंस्टालेशन का प्रोसीजर आपको दिखाएंगे, उसके इलावा इसके बॉक्स में मुझूद तमाम एसेसरी और जो नेसेसरी और इसकी असेम्बली करेंगे, आप देख सकते हैं इसमें मुझूद केबल दी गई है, इसके स्टैंड दिये गई है, इंक काट्रिजी साथ दिये गई है, दोस्तों यह फोर कलर इंक जेट प्रिंटर है, मल्टि फंक्शन प्रिंटर है, इसमें स्कैनर, कॉपियर, और प्र मल्टि फंक्शन ट्रे है, जो अलाइदा से आती है और प्रिंटर के अंदर मॉड्यूल में फिक्स होती है, इसके लावा इसके साथ ही लिट्रेचर बुक्स हैं, इसमें आपको सिक्यूरिटी गाइड्स, उसके लावा इंस्टॉलेशन की गाइड एक मिलेगी, उसके लाव दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, यह इसकी एक वर्टिकल बार है, जो इसके स्टैंड की इसम्बली में यूज होती है, उसके लावा यह आपका पोच है, जिसमें आपकी तमाम ड्राइंग्स जो हैं, वो प्रिंटिंग के बाद इसमें कॉलेक्ट होती है, यह स्टैं वर्टिकल बार स्टैंड के साथ दो स्क्रू के साथ फिक्स होती है, दोनों साइडों पर दो दो स्क्रू होती है, चार स्क्रू के साथ यह वर्टिकल बार स्टैंड असेम्बली के साथ फिक्स हो जाती है, दो स्क्रू एक साइड पे और दो स्क्रू दूसरी साइड पे, इस इस एसेम्बली में जो स्क्रू यूज हो रहे हैं वो टॉर्क्स टाइप स्क्रू हैं टॉर्क्स 20 स्क्रू होता है जो आपकी मॉंट के लिए इस्तमाल होता है जैसा कि आप देख सकते हैं कि दोनों साइटों पर दो दो स्क्रूज मॉंट करके टोटल चार स्क्रूज के साथ की वर्टिकल बार इंस्टाल हो गी है अब हम इसका पोच इंस्टाल करेंगे पोच टॉप से इंस्टाल होता है और उसके बाद पोच के दो लीवर्ज हैं जो पोच की हुक्स के अंदर बैठ जाती है इस वर्टिकल बार को इंस्टाल करने से पहले इसके उपर दो प्लास्टिक के माउंट्स हैं जो इसके उपर लगेंगे इन माउंट्स को ये दोनों माउंट्स बिल्कुल आइडेंटिकल है इनको इंस्टॉल करते वक्त एरो का ध्यान रखना है एरो की जो पॉइंटी एंड है वो पोच की साइड पे होता है जी तो दोस्तों जैसा कि देख रही है कि हम अपने प्लाटर को इसकी पैकिंग में से निकाल रही है प्लाटर को पैकिंग से निकालने के बाद इसको इस स्टैंड की उपर माउंट किया जाएगा प्लाटर की दोनों साइडों पर मौझूद स्टैरो फोम पैकिंग जो है वो रिमूव कर दी गी है कि आप इसका उपर जो पॉलिथीन की पैकिंग है उसको हम उतार रहे हैं प्लाटर का जो फ्रेंट एंड है वो पोच की तरफ अलाइन होगा जहां से ड्राइन की जो आउट होगी वो सिर्षी पोच में आके ड्रॉप होगी प्लाटर का फर्मली दोनों साइड़ों से पकड़ के हमने इसके उपर रख रही है अब प्लाटर की बेस से इसके अंदर चार्ट स्क्रू टाइट होंगे जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि यह तमाम प्लाटर के उपर शिपिंग रिटेनर्ट लगे में हैं मुछिव जगों पर जहां से कोई कवर ओपन हो सकता है वहां पर टेप हुआवा है यह प्लाटर उसके लावा स्क्रीन के उपर एक प्रोटेक्टिव शीट लगी है जो इसको स्क्रैच हुगए से महफूज रखने के लिए है यह इसकी मटी परपस ट्रेय है जी मल्टी परपस ट्रेय भी शिपिंग रिटेनर्स के साथ महफूज की गई है उसके लावा इसको नमी से बचाने के लिए सेलीका जैल का एक पाउच जो है वो साथ लगावा है ये इसकी इंक कार्टरिज बे है जी यहां पर इसके इंक कार्टरिज इस यहां पर इंस्टाल होंगे यह आप स्कैनर देख सकते हैं जी स्कैनर इसकी LED एरे स्कैन है और यह तीन स्कैनर जिसमें माउंट हुए में है यह इसका जी सर्विस टेशन और प्रिंट हैड बे है यहाँ पे आके इसका प्रिंट हैड रेस्ट करते है यह आप जो स्पूल देख रहे हैं जी यह रोल को और पेपर को माउंट करने के लिए स्पूल यूज़ होता है यह इसकी एगजिट ट्रेए है जी जब आप मल्टी परफिस ट्रेए यूज़ करते हैं कट शीट यूज़ करेंगे तो यह ट्रेए आप उपन कर सकते मल्टी परफिस ट्रेए को आप अनलॉक भी कर सकते हैं सर्विस परफिस के लिए उसके बाद आप इसको लॉक करके लेफ्ट रियर एंड पर इसकी पावर केबल लगती है जी पावर केबल लगाने के बाद आप इसको अन करेंगे सबसे पहले जी आप इसकी लेंग्विज चूज करेंगे हमने जी इसकी लेंग्विज इंग्रिस स्लेक्ट कर लिए उसके बाद हम इसका रीजन स्लेक्ट करेंगे रीजन चूंकि पाकिस्तान में इंस्टाल हो रहा है अब इसका जो रीजन है वो हम पाकिस्तान स्लेक्ट कर ताइम स्लेक करेंगे प्रिंटरीवरे में में समस्रीजारा रहा है कि इसके का इसमें अप्र मिस्टाल के नहीं के दिला यहाज बासंट को अनिक आता को स्लेक क्रेंगे इनका नबर सेमन टू एट है हम इन cartridges को color code के hesap से install करेंगे जो लोगँ अपना नया business शुरू करना चाते हैं या नकषे प्रिंटिंग या नकषे screen करने की field में अपना business start करना चाते हैं उनके लिए बहुत अच्छा printer है इस वक मार्कीट में एक नक्षे की स्कैनिंग का जो रेट है वो तक्रीबन तीन सो रुपया है ए ए वन साइज की जो स्कैनिंग है उसका रेट तीन सो रुपया है इस वक कमर्शिली अवेलिबल 36 इंच का जो रॉल है उसमें आपकी 55 से 60 के दरम्यान ड्राइंग्स प्रिंट होती है मुख्लिफ ब्रैंड्स के मुख्लिफ रॉल्स है उनकी लंबाई मुख्लिफ होती है लेकिन जो स्टेंडर्ड लंबाई है वो 90 फीट है जैसा कि दोस्तों आपने लेखा कि हमने चारों काट्रिजिज इंस्टॉल करनी है और अब हम इसकी इनिशिलाइजेशन का वेट करेंगी आप देख सकते हैं कि सिस्टम इंक सिस्टम को इनिशिलाइज कर रहा है जी तो दोस्तों जैसा के आप देख हकते हैं कि जैनरें लाइव कर्टिजिस में इस्तॉल हो चुके हैं कि लोड करने कостar को का जैसा करेगा जैसा कर दो के हमारे प्रिंटर ने और सेटिंग्स के दिए और जाएंगे कि अप देख सकते हैं कि इसमें मंख至 देना के सैंड़् कर सकते हैं आईपि अधर्स बार देने के लिए सेटिंग्स हैं पेपर की सेटिंग्स हैं वाइलेस को अगर आफ करना चाहते हैं तो इसको आफ पी कर सकते हैं तो दोस्तो अभी हम अपने टेस्ट प्रिंट के लिए सबसे पहले रोल को लोड करेंगे रोल को लोड करने के लिए रोल को लुड करेंगे जी हम इस चाहिंगे प्रिंपर की टाइप हम क्लेन फेपर चूज करते हैं 36 इंच का जो रॉल इसक्त मार्कीट में उसकी प्राइस तक्रीबन पंदरा सो रॉपे आए जिससे आप 15 से 16 जार रॉपे की प्रिंटिंग कर सकते हैं तो आप इससे अपने मुनाफ़ा का खुबी अंदाजा लगा सकते हैं कि आप 15 सो रॉपे के रॉल से कितना मुनाफ़ा कमा सकते हैं रॉल सक्सेस्वली लॉड़िट ओके प्रेस करेंगे और इसके बाद आप हम रिपोर्ट्स में से की एक डेमॉ पेिज को प्रेंट करेंगे हमारे पास दिफरेंट हैं ₹णरर्ण., ₹णद, ₣डड and ₹ण doğru paper by class. जीएएस मैब डेमो को सेलग्ट करेंगे जी तो दौस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने जो against map डेमो सेलग्ट किया था उसके बाद हमें ये प्रिंट मिला है आप इस प्रिंट की कॉलिटी देख सकते हैं इनताई फाइन कॉलिटी है और बहुत अच्छी डिटेल्स हैं जी इसकी कलर बहुत विवेड हैं इसके और बारीक जो लाइन वर्क है उसको भी बहुत ही खुबस्वरत नजास में प्रिंट करता है दोस्तो इसके बाद हम इसका स्कैनर का टेस्ट करेंगे इसके लिए हम कॉपी करेंगे और जो अभी हमारा प्रिंटेड औरीजिनल है इसको हम स्कैन करेंगे और उसके बाद उसी की copy को उसके साथ compare करेंगे original के साथ हम compare करेंगे दोस्तों अब हम चुंकर हमारी copy scan हो चुक है उसके बाद हम eject को click करेंगे ताकि हमारी जो printing अब स्टार्ट हो सब्सक्राइब दोस्तों जैसा कि आप देखेंगे हम स्कैनर में original को place कर रहे हैं स्कैन करने के लिए अभी हमें इसी printed original की जो भी हमने कुछ अब से कुछ देर पहले print किया था इसकी output compare करने का मोखा मिलेगा है हमारे printer की जो default scanning resolution हो 300 dpi है लेकिन आप इसको मजीद increase करके up to 600 dpi तक लेके जा सकते हैं उसके अलावा application से scan से आप इसकी resolution को मजीद बढ़ा सकते हैं जी तो आप देख सकते हैं कि किस बेहतरीन स्पीड के साथ ये copy output हुई है अभी हम original and copy दोनों को compare करेंगे जी तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि हूब हूँ exact result हमारे सामने है original and copy दोनों एक जूसे से 100% मैच करते हैं color tone में भी color tone में जरा सब फरक मौजूद नहींगी जी तो दोस्तों जैसा कि आप देख वीडियों में विलाज़ा किया कि ये इनतहाई बेहतरीन qualities का हमिल printer है architect हजरात और जो भी नक्षों की field से related हैं जिनकी field में नक्षों का काम है अमल दखल है वो इसको खरीच सकते हैं और इसको अपने बेहतरीन मसरफ में रा सकते हैं इसमें चूँके scanning, printing and copying की facility available है लहाजा ये एक बहुत बहुत बेहतरीन और मौजूब printer है ज़्यदा जगा भी required नहीं है और printing speed के वाले से भी आपने वीडियो में मिलाज़ा किया कि ये इंतहाई speedy printer है और आपके workload को अच्छा बेर करने वाला है और जल्दी से काम को खतम करने वाला printer है लहाजा ये commercial हजरात के लिए जिनके पास workload जैदा होता है या जिनकी printing या scanning की job जैदा है उनके लिए इंतहाई मौजू printer है ये printer आपको 6-7 लाक रुपे के दर्मियान इस वक्त मार्केट में available है इस printer के तमाम parts और after sales services तमाम चीज़ें इसकी available है आपको इस सिल्सले में अगर किसी भी किसम की कोई चीज़ required है तो आप हमारी sales stream से राप्ता कर सकते हैं